आज के वीडियो में हम बात करेंगे IDOL University of Mumbai distance open learning के results के रिगार्डिंग। जैसा कि आप सभी को पता है, मैंने टेलीग्राम पे, Instagram पे, यूट्यूब पे पोस्ट डाल के अपडेट किया था कि आइडोल के जो results हैं F Y B com, S Y B com, F Y B A and S Y B A के भी जो है results अभी अपडेट हो गए हैं। और भी सेमेस्टर टू के, सेमेस्टर वन के थे, सेमेस्टर थ्री के थे, उसके अलावा अभी सेमेस्टर टू के भी अपडेट्स हो रहे हैं। तो ये जो results के अपडेट हैं, ये सारे लिंक्स एक सीक्वेंस फॉर्म में मेरे वेबसाइट पे मैंने अपडेट कर दिया है, ठीक है। तो सिंपली आप जाके डाउनलोड कर सकते हैं मेरे वेबसाइट से, लिंक जो है आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, ठीक है। अब बहुत सारे स्टूडेंट को ये क्वेश्चन है कि सर अगर मेरा सब, मैं जो है फेल हो जाता हूँ एक सब्जेक्ट्स में या दो सब्जेक्ट्स में या तीन सब्जेक्ट्स में, तो अब क्या करें, मतलब नेक्स्ट प्रोसेस क्या है। तो आप इस चीज़ को समझिए। मैं अज्यूम करता हूं कि आप वीडियो देख रहे हो, आप फर्स्ट ईयर में हो, सेमेस्टर वन का आपने एग्ज़ाम दिया है, ठीक है। सेमेस्टर वन का आपने एग्ज़ाम दिया है जिसमें आपको एक सब्जेक्ट्स में फेल हुए हो या दो सब्जेक्ट्स में फेल हुए हो या तीन सब्जेक्ट्स में फेल हुए हो या चार सब्जेक्ट्स में या सारे सब्जेक्ट्स में फेल हुए, ठीक है। मैं ऐसा अज्यूम कर रहा हूँ कि आपको, आप एक सब्जेक्ट्स या एक से ज़्यादा सब्जेक्ट्स में फेल हो, तो क्या करना है। तो उसके लिए प्रोसेस ये बोलता है कि आप जो है सेमेस्टर टू का अभी से पढ़ाई करना स्टार्ट करें, क्योंकि सेमेस्टर टू एग्जाम आप दे सकते हो चाहे आप कितने भी सब्जेक्ट्स में फेल हो अगर सेमेस्टर वन में। उसी तरीके से अगर आप सेमेस्टर थ्री में फेल हो तो सेमेस्टर फोर के एग्जाम्स आप दे सकते हो, ठीक है। तो आप semester two, semester four, semester six उसके एग्जामिनेशन का प्रिपरेशन कीजिए। सेमेस्टर फाइव का भी रिजल्ट नहीं आया, वो भी अपडेट हो जाएगा एक वीक में, मुझे ऐसा लगता है कि आइडल इतने फास्ट फास्ट results अपडेट कर रहे हैं, ठीक है। तो ये एक सिनेरियो क्लियर होता है। अब इसमें दूसरा सिनेरियो कि सर जो एटी के टी लगा है उसको कैसे क्लियर करें। देखो जिनको एक या दो सब्जेक्ट्स का केटी है तो उनको ज़्यादा टेंशन इसलिए नहीं है क्योंकि वो सेमेस्टर टू का अगर अच्छे से पास हो जाएंगे, सेमेस्टर टू में कोई केटी नहीं रहेगा, तो या एक या दो केटी रहेगा सेमेस्टर टू में भी, तो भी वो एस वाई में एडमिशन इजीली ले सकते हैं, ठीक है। लेकिन जिनको दो से ज़्यादा सब्जेक्ट्स में केटी है, मतलब दो से ज़्यादा सब्जेक्ट्स में फील्ड है, तो अनसक्सेसफुल दिखाएगा वहाँ पे, तो उनके लिए प्रॉब्लम ये है कि अगर आपका दो से ज़्यादा, ध्यान से सुनिए, अगर आपका दो से ज़्यादा सब्जेक्ट्स में केटी है तो उसका आपको क्लियर करना होगा उस पर्टिकुलर सब्जेक्ट्स का, तभी आप आगे के ईयर में एडमिशन ले पाएंगे। जैसे किसी स्टूडेंट ने मुझसे पूछा, मैं इसके ऊपर एक डिटेल वीडियो बना दूंगा, बोर्ड पे समझा दूंगा, बट मैं जनरल में समझा रहा हूँ शॉर्ट में। किसी स्टूडेंट ने मुझे पूछा कि सर मेरा जो एफ वाई का रिजल्ट आया है उसमें मैं तीन सब्जेक्ट्स में फेल हूँ, ठीक है, तो क्या करना है। तो तीन सब्जेक्ट्स में अगर आप फेल हो तो आप सेमेस्टर टू का पढ़ाई करो ईमानदारी से, और ये जो तीन सब्जेक्ट्स है इसका एटी के टी का फॉर्म आएगा, हो सकता है एक वीक या दो वीक, या हो सकता है कि मई के लास्ट वीक तक जो है नोटिस आ जाए ATKT का फॉर्म भरने का, तो आप क्या करोगे, वो तीनों सब्जेक्ट्स का ATKT form भरोगे, मतलब री एग्जाम्स के लिए फॉर्म भरोगे, बेसिकली री एग्जाम्स का फॉर्म होता है। तो आपका एक सब्जेक्ट है, दो सब्जेक्ट है, तीन सब्जेक्ट, तो उसका आप क्या करोगे, री एग्जाम्स का फॉर्म भरोगे। सर उसका एग्जाम कब होगा? हो सकता है सेमेस्टर टू का एग्जाम होने से पहले या हो सकता है सेमेस्टर टू का एग्जाम होने के बाद, ठीक है, आपका एग्जामिनेशन कंडक्ट कराया जाए। इसलिए क्योंकि आपका सेमेस्टर वन में केटी है तो आपको एक चांस मिलता है री एग्जाम दे के क्लियर करने का, ताकि आप एस वाई में इजीली एडमिशन ले सको, ठीक है। तो उम्मीद करता हूँ कि आपको ये जो क्वेश्चंस थे कि सर एक सब्जेक्ट्स में फेल हो, दो सब्जेक्ट्स में, वो क्लियर हो गया रहेगा। मैं एक बार आपको वापस समझा देता हूँ कि अगर आप फेल हो तो आप सेमेस्टर वन में अगर फेल हो या सेमेस्टर थ्री में फेल हो तो आप सेमेस्टर टू का पढ़ाई करना स्टार्ट करो, क्योंकि उसका एग्जाम्स आप अपीयर कर सकते हो, आप इजीली एग्जाम दे सकते हो। दूसरा, अगर आप सेमेस्टर थ्री में हो तो आप सेमेस्टर फोर का एग्जाम दे सकते हो। That means आपको सेमेस्टर टू का एग्जामिनेशन का प्रिपरेशन, सेमेस्टर फोर का एग्जामिनेशन का प्रिपरेशन करना चाहिए। और जब भी ATKT का डेट आता है तो आपको ATKT का डेट का अप्लाई करना है, ठीक है। ATKT का जो डेट होगा वो भी यूनिवर्सिटी की वेबसाइट पे आ जाएगा। तो आपने अगर मेरे चैनल को सब्सक्राइब किया है तो डेफिनेटली श्योर आपको अपडेट मिल जाएगा, एक दो दिन लेट मिलेगा बट मिल जाएगा अपडेट, ठीक है। तो अगर आप आइडल स्टूडेंट हो तो मेक श्योर करना कि आप चैनल सब्सक्राइब करके रखो। एंड अगर आप हमें thanks कहना चाहते हैं, अगर आपको इन्फॉर्मेशन हमारी पसंद आती है, आपको आपके स्टडी में कुछ वैल्यू ऐड करती है हमारे वीडियोस, तो आप thanks कहना चाहते हैं तो सिंपली आप हमें यूट्यूब पे सपोर्ट कर सकते हैं, हमारा ज्वाइन बटन करके, उसमें एक स्मॉल अमाउंट का कंट्रीब्यूशन है, तो thanks कहना तो आप ज्वाइन करके हमें thanks कह सकते हैं। बाकी उसमें सर्विस ये है कि अगर आप ज्वाइन कर लोगे, सपोर्ट करोगे तो कुछ क्वेश्चंस होंगे तो हम प्रायोरिटी बेस पे क्या करेंगे, वो क्वेश्चंस के आपको रिप्लाई कर देंगे। उम्मीद करता हूँ कि वीडियो पसंद आया होगा। अगर हाँ तो वीडियो को लाइक करना, कमेंट करना, शेयर जरूर करना सारे आइडल स्टूडेंट्स को। एंड एक और चीज़, वीडियो लास्ट तक देख रहे हो, अब आपके अगर कुछ क्वेश्चंस है तो कमेंट में एकदम अच्छे से प्रॉपर सीक्वेंस में लिख देना, क्योंकि इसका नेक्स्ट वीडियो रहेगा वो उस टॉपिक के ऊपर मैं वीडियो बनाऊंगा, ठीक है, ताकि जो भी आइडल स्टूडेंट है जो मुझे फॉलो करता है वो सारे डाउट्स उनके सॉल्व होने चाहिए, ठीक है। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।